बारती ये जनता बाटी जिसकी अपनी एक अलग पहचान है ये केवल एक राजनितिक दल नहीं, एक आंदोलन है विचार धारा जिसका प्राण है, जिसके सिध्धान्तों में निष्ठा है जो भारती ये संस्कती के गौरव शाली अतीत से प्रेरना लेते हुए माभारती को परम वैभव की और ले जाने को संकल्प बद्द है भाजपा एक आंदोलन भाजपा की गाथा संघर्षों से गड़ी हुई गाथा है ये गाथा है अंगिनत देश भक्तों की, लाखों करोणों कारेकरताओं की और ऐसी विभूतियों की जिन्होंने अपने अटूट विश्वास और अथक परिश्रम से इतिहास की धारा को मोड दिया देश की राजनिती को नई दिशादी, राष्ट प्रेम और देश भक्ती की अलग जगाई स्वतंतरता के पश्चात जब नहरू लियाकत पैक्ट पर हस्ताक्षर हुए तब तत कालीन प्रधान मंत्री नहरू ने पाकिस्तान में रह गए हिंदूं की जिम्मेदारी से मुह मोड दिया तब से उद्वेलित होकर डॉक्टर श्रीव श्यामा प्रसाद मुखर जी ने नहरू मंत्री मंदल से त्याग पत्र दे दिया नहरू के पाश्चात के प्रेम से ऐसी नीथियां बनने लगी जिन में भारतिय संस्कृती सुरक्षित नहीं रह सकती थी कॉंग्रिस गांधी वाद को विस्मित कर नहरू वाद के रास्ते पर चलने लगी डॉक्तर मुखर जी और कई अन्य राष्टवादी नेताओं ने इस खत्रे को भाप लिया एक नए राजनितिक दल की आवश्यक्ता महसूस की जाने लगी और इस तरह उन्निस सो इक्यावन को स्थापित हुआ भारतिय जनसंग जनसंग की ओर से मार्च उन्निसो तिरपन में कश्मीर के पूर्ण विलय के लिए दिल्ली में सत्यागरह आरंभ किया गया डॉक्तर श्री श्यामा प्रसाद मुखर जी ने तै किया कि वो बिना परमिट के कश्मीर में प्रवेश करेंगे उन्होंने सिह गर्जना करते हुए कहा था कि एक देश में दो विधान, दो निशान और दो प्रधान नहीं चलेगा अपनी द्रड संकल्प शक्ती और जनता से मिल रहे समर्थन के बल पर 11 माई 1953 को श्री मुखर जी ने बिना परमिट के कश्मीर में प्रवेश कर लिया और उनको गिरफतार कर लिया गया 23 जून 1953 को संदेहा स्पद स्थितियों में विशहीद हो गया देश में शोक की लहर दोड़ गया मुखर जी के बलिदान के असर ये हुआ कि 9 अगस्त को शेख अब्दुल्ला को जम्मू कश्मीर के प्रधान मंत्री के पद से हटा कर बंदी बना लिया गया और जम्मू कश्मीर के लिए परमिट अवस्था को खत्म कर दिया गया 1947 में देश को ब्रिटिश हुकूमतों से तो आजादी मिल गई लेकिन देश के कई हिस्से ऐसे थे जिन पर अभी भी विदेशी ताकतों का कबजा था इन क्शेत्रों की मुक्ती के लिए पार्टी ने गोवा मुक्ती आंदोलन जलाया पॉंडिचेरी दादर हवेली की स्वतंतरता के लिए अभ्यान चलाया पश्चन बंगाल के बेरुबारी को पाकिस्तान के हाथों में सौपने का तीब्र विरोध किया कच्छ समझोते के विरुध आंदोलन किया और गौव हत्या के विरुध अभ्यान चलाया वर्ष 1965 में पाकिस्तान ने छल पूर्वक भारत पर हमला कर दिया और कच्छ के कंजर कोट समेत कई इलाकों पर कबजा कर लिया जनसंग ने इसका विरोध किया और देश भर से जुटे पांच लाख लोगों ने दिल्ली आकर फौज नहारी, कौम नहारी, हार गई सरकार हमारी कनारा दिया जनसंग के समर्थन से ततकालीन प्रधान मंतरी लाल बहद्दुर शास्त्री को हिम्मत मिली और भारतिय सेना ने पाकिस्तान पर विजय पाली और इसके बाद देश में आया वो दौर, जिसे भारतिय लोक तंत्र का सबसे स्याह दाग माना जाता है आपातकाल आपातकाल के दौरान तमाम बड़े विपक्षी नेताओं को जेल में डाल दिया गया और उन्हें यातनाई दी गया राश्क्रिय स्वयम सेवक संग पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया जनसंग के हजारो कारे करताओं ने अग्रिम पंक्ती में खड़े होकर आपातकाल के दंश को जेला और 1977 के चुनाओं में जनता पाटी के नित्रत्व में देश को नई सरकार विले पर भारतिय राजनिती का ये पहल प्रयोग ज्यादा दिन नहीं चलबाया और आपसी लड़ाई वो कॉंगर्स के शर्यंत्रों के कारण सरकार गिर गई और 6 अप्रेल 1980 को जनता पाटी से अलग होकर भारतिय जनता पाटी का गठन हुआ 1987 में देश में राजीव गांधी की सरकार थी वो फोर्स मामले में उनकी सरकार प्रभष्टाचार के आरोप लगे और शाहबानों केस ने उनकी अलप संख्यक बोट बैंक की राजनीती का परदा पाश कर दिया 25 सितंबर 1989 को पंडित दीन रयाल उपाध्याय की जैनती के मौके पर श्रीलाल कृष्ण आरवानी ने गुजरात के सोमनात से रामरत यात्रा शुरू की देश के जिस भी भाग से ये यात्रा निकली इसे अपार जन समथन मिला इस यात्रा ने नकेवल भारती जनतापाथी की राजनीती को बदल कर रख लिया बलकि देश के ध्विश्य को ही एक नई राह दी 1991 का वो दौर जब आतंकवाद अपने चरम पर था उसी दौरान भाजपा ने कश्मीर के लाल चौक पर तिरंगा फेहराने का निर्णे लिया दिसंबर 1991 में भाजपा के ततकाली नध्यक्ष दौर मुरली मनोहर जोशी के नित्रित्व में एकता यात्रा निकाली गई श्री नगर के लाल चौक पर 26 जनवरी 1992 को तिरंगा फेहरा कर डौक्टर जोशी ने भारत की एकता और अखंडता का संदेश दिया वर्ष 1996, 1998 और 1999 में तीन लोग सभा चुनाव हुए जिसमें भाजपा सबसे बड़ी पाटी बनकर उभरी और श्री अटल बिहारी भाजपाई ने देश को सफल नित्रित्व दिया इसके बाद भाजपा को विपक्ष में बैठने का निरने मिला और भाजपा ने यहां भी एक सजग और जनता की आवाज उठाने वाले सशक्त विपक्ष की भूमिका निभाई आज केंद्र और अनेक राज्यों में भाजपा और इसके गठबंधन की सरकारें अंतियोदय एवं एकात्म मानववाद के आधार पर जनकल्यान के कार्वे कर रही है आज भाजपा विश्वती सबसे बड़ी पाटी है इस पाटी को लाखों करोणों कारे करताओं में सीचा है और आज भी इसके समर्पित कार्वे करता नैपथ्य में रहकर माभारती की सेवा कर रहे है भाजपा का लगातार हो रहा देश में बिस्तार इस बात का प्रतीक है कि लोगों की आस्था और विश्वास पाटी नित्रत्व में बढ़ रहा है पाटी को देश के कोने कोने से अपार जन समर्थन मिल रहा है भारत के यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी भी अनेक अभिनाव व़ लोक कल्यान कारी योजनाओ के माध्यम से पाटी के अंत्योदय के प्रण को पूर्ण करने की दिशा में आगे बढ़ रहे है मौजूदा सरकार की ओर से सब का साथ सब का विकास के मंत्र पर सफलता पूर्वक काम हो रहा है देश की जनता से पाटी को मिल रहा अभार जन समर्थन भी एक तरह का आंदोलन ही है एक ऐसा अंदोलन जिसमें पाटी का प्रत्यक कारे करता न्यू इंडिया के स्वपन को पूरा करने के लिए संकल्प बंद है